Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर केबल knitting डिज़ाइन लाई हूँ। फ्रेंड्स, ये पैटर्न बहुत सुंदर बन के आता है, थोड़ा मोटा मोटा बन के आता है, तो आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि Gents Sweater पे डाल लीजिए, Top पर डाल लीजिए, अपने Cardigan पे डाल लीजिए, किसी भी प्रोजेक्ट पे ये बहुत ही सुंदर दिखता है और उभर के आता है। मोटे मोटे ये केबल आते हैं जो कि बहुत सुंदर दिखते हैं। थोड़ी मोटी वूल होगी और भी सुंदर बन के आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बुनना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए लिए हैं मैंने ये चौदह फंदे। ये जो पैटर्न है ये छः छः के मल्टीपल में चलता है। छः छः के मल्टीपल करें, उसके बाद दो और प्लस कर लेंगे तो आपका जो पैटर्न है आपके प्रोजेक्ट पे सेटल हो जाएगा। और फ्रेंड्स, ये मैंने रॉन्ग साइड में इसमें फंदे लिए हैं, इसमें मैं एक बेसिक रो डालूंगी। अगर आप आफ्टर बॉर्डर इसको स्टार्ट करते हैं तो आपको बेसिक रो डालने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, नहीं तो बेसिक रो डाल लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, रॉन्ग साइड से आपके फंदे जो हैं मैनेज हो जाएंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखा देती हूँ। ये देखिए छः छः के मल्टीपल ऐसे हैं। ये देखिए इसमें जैसे ये दो इसमें उल्टे फंदे हैं, ये चार इसमें केबल के फंदे हैं, तो ये छः हो गए। छः छः ऐसे करते छः छः ऐसे करते हुए लास्ट में ये छः आ जाएंगे और दो आप प्लस कर लेंगे तो आपका पैटर्न जो है आपके प्रोजेक्ट पे सेटल हो जाएगा। तो रॉन्ग साइड बेसिक रो, इसको मैं थोड़ा सा पैटर्न सेटल सेटलमेंट के लिए ये रो बुन लेती हूँ। तो आप भी अगर रॉन्ग साइड से इसको शुरू करके बुन लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो रॉन्ग साइड बेसिक रो, इसमें क्या करेंगे हम इसको सेटलमेंट बना लेंगे थोड़ी सी इसकी। दो हम सीधे बुनेंगे इधर से और पाँच चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, दो, तीन और ये चार। ये छः फंदे हम ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे। दो उल्टे, दो सीधे, चार उल्टे। फिर से हम दो सीधे बुनेंगे। देखिए ऐसे एक और ये दो सीधे बुन दिए और ये एक, दो, दो, तीन और ये चार, चार उल्टे बुन लिए और लास्ट में आपके पास दो बचेंगे जो आपने प्लस किए हैं, तो दो सीधे आ जाएंगे। तो ऐसे आपकी पैटर्न की सिमेट्री बन जाएगी स्टार्टिंग से, तो आपको इजी हो जाएगा ये। तो फ्रेंड्स ये बेसिक रो उल्टी साइड की मैंने ये बुन के कंप्लीट कर ली है, आप भी इसको डाल ही लीजिए तो बढ़िया रहेगा। देखिए फ्रेंड्स ये इसकी सीधी साइड है, यहाँ से हम पैटर्न इसका स्टार्ट करते हैं। पहली सिलाई तो उल्टे फंदे जो हैं ये देखिए, ये तो आपको हमेशा के लिए दो उल्टे ही बुनने हैं। ये हमने बुन लिए यहाँ पे दो उल्टे। अब यहाँ चार देखिए सीधे हैं, चार सीधे में से एक पहला फंदा जो है आप उल्टा बुन लेंगे। तो ऐसे करने से बेसिक रो डालने से इसकी ज़्यादा समझ में आएगी। ये देखिए चार सीधे फंदों में से एक फंदा मैंने उल्टा बुन लिया और यहाँ पे ये देखिए बीच के दो फंदे सीधे हम कैसे बुनेंगे, एक बार बुन लिया, इसको लूज़ रखेंगे, धागा आगे लाएंगे, इसको फिर से एक बार बुनेंगे। एक फंदे के बना लेंगे हम तीन फंदे, देखिए ऐसे। फिर से दूसरा फंदा हम ऐसे ही बुनेंगे, एक बार बुन लिया और यहाँ पे धागा अपनी तरफ लाए, फिर से बुन लिया। यानी कि दो बीच के फंदे जो हैं ये हम ऐसे बुनेंगे, तीन फंदे बनाएंगे और यहाँ पे एक सीधा फंदा और बच गया, इसको हम उल्टा बुन लेंगे। देखिए ऐसे चार में से दो साइडों के उल्टे बुन लेंगे। अब बीच में दो फंदे हैं, इनको हमें उल्टे ही बुनना है। आपको पता है जैसे मैंने बताया था, उल्टे फंदे जो हैं उधर से आपने दो सीधे बुने हैं, इनको तो उल्टे ही बुनना है। अब फिर से देखिए आप फ्रेंड्स, यहाँ पे जी चार फंदे हैं जो सीधे हैं, इनमें से पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे, उसके बाद बीच के दो फंदे देखिए कैसे बुनेंगे। एक बार बुन लिया, अभी ड्रॉप नहीं करेंगे, थोड़ा इसको लूज़ भी रखेंगे फंदे को और फिर से बुन लेंगे। एक फंदे के तीन फंदे बना लिए। एक बार ये वाला फंदा फिर से हम ऐसे बुनेंगे, यानी कि बीच के आपको चार में से बीच के दो फंदे आपको ऐसे बुनने हैं। देखिए ऐसे, यानी कि ये तीन बना लिए एक बार, फिर से हमने बीच के तीन बना लिए। अब चार में से ये एक फंदा रह गया है, इसमें ये सी उल्टा बुन लेंगे और दो फंदे आपको पता है ये तो हमें उल्टे ही बुनने हैं। तो ये मैंने पहली सिलाई जो है पैटर्न की ये ख़त्म कर ली यहाँ पे। देखिए ऐसे उल्टी साइड में ये इसकी दूसरी सिलाई है, देखिए कैसे करेंगे। ये हमने इसमें तीन फंदे हम बुन लेंगे यहाँ पे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे हमने सीधे बुन लिए यहाँ पे। धागा अपनी तरफ लाएंगे। ये जो हमने देखिए बनाए हैं, एक फंदे के तीन बनाए हैं एक बार, इनको हम स्लिप करेंगे। एक एक करके कर लीजिए, चाहे इकट्ठे कर लीजिए। फ्रेंड्स ये मेरे पास पलाई की वूल है तो थोड़ा इसमें बुनने में दिक्कत आ रही है, तो आपकी सीधी वूल होगी तो उसमें आराम से बुना जाएगा। ये देखिए ये टोटल छः फंदे हैं, इनको हम एक एक करके स्लिप कर लेंगे, नहीं तो अगर आपकी दूसरी वूल होगी तो आप इकट्ठे भी इनको स्लिप कर सकेंगे। तो स्लिप करने के बाद हम धागा ले जाएंगे पीछे।
इनको हमें बुनना नहीं है इस रो में, धागा पीछे को ले जाएंगे, चार फंदे यहाँ पे सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे हमने सीधे बुन लिए बीच के। अब फिर से हम ये वाले जो फंदे हैं जो हमने एक के तीन बनाए हैं, तीन ये और फिर से एक के तीन जो बनाए हैं ये, छः फंदे टोटल जो हैं ये बने हुए हैं, इनको हम स्लिप कर लेंगे, इनको नहीं बुनेंगे। और बाकी तीन फंदे ये बचे हैं, इनको हम ऐसे सीधे बुन देंगे। तो फ्रेंड्स इसके साथ हमारी ये दूसरी सिलाई भी इसमें कंप्लीट होती है। देखिए ऐसे सीधी साइड में है, ये इसकी तीसरी सिलाई है। इसमें फ्रेंड्स हम केबल चेंज करेंगे, ध्यान दीजिए कैसे करेंगे। दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, देखिए ऐसे, ये तो मैंने जैसे आपको बताया है। धागा पीछे की ओर करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे ये देखिए ये हमने एक फंदा उल्टा बुन रखा है। तो इन पहले ये देखिए ये तीन फंदे ये और एक फंदा ये, इनका केबल चेंज करेंगे। देखिए कैसे तीन फंदे जो हैं इनको इकट्ठे ऐसे पकड़ लेंगे इस सिलाई पे, आगे से पकड़ेंगे ये, इनको तीनों को ऐसे आगे से पकड़ लेंगे और यहाँ पे ये ये फंदा हम उतार देंगे ऐसे। अब यहाँ से ये एक फंदा जो हमने ये उतारा है ये पीछे से हम आराम से पकड़ सकेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए ऐसे ऐसे ले आएंगे। ये हमने केबल चेंज कर लिया है तीन फंदे और एक फंदे के बीच में। तो यहाँ पे ये हम अपनी तरफ से इसको इस सिलाई से इधर से ऐसे डाल लेंगे, उधर से उतारेंगे नहीं, ऐसे डाल तीन फंदों को इकट्ठा ऐसे बुन देंगे, तीन का एक कर देंगे बैक लूप से बुनते हुए। देखिए ऐसे ये मोटा सा आएगा, ये बहुत सुंदर लगेगा यहाँ पे। उसके बाद ये एक फंदे का जो आपने केबल चेंज किया है, ये सिंगल फंदा जो है इसको हम हम सिंगल ही सीधा बुन लेंगे। देखिए ऐसे ये तीन फंदे और एक फंदे का एक बार केबल चेंज कर चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए ये फिर से आपके पास तीन फंदे इकट्ठे हैं और एक फंदा ये है, इसका केबल चेंज करेंगे। देखिए कैसे पीछे से सिलाई लेंगे और ये वाला एक फंदा जो है तीन के बाद इसको पकड़ लेंगे ऐसे, और हम तीन फंदों को उतार देंगे। फिर हम तीनों को इसको इस सिलाई में डाल लेंगे। ये आराम से हो जाता है देखिए ऐसे। और जो एक फंदा ये आप पीछे से लाए हैं पहले इसको हम सीधा बुन लेते हैं, देखिए ऐसे। और यहाँ पे जो तीन फंदे आपने केबल चेंज किया है इसको हम इकट्ठा बुनेंगे, देखिए ऐसे बैक लूप से, जैसे हमने पहले बुने थे वैसे। ये बस आपको ऐसे इसका केबल चेंज करना है।
ये देखिए अब आपके पास फिर से एक, दो, तीन, चार फंदे हो गए बीच के, देखिए ऐसे। और फिर आपको क्या करना है, दो उल्टे बुनने हैं। ये देखिए बीच के दो उल्टे बुन लिए। फिर आपको ये केबल चेंज करना है ऐसे ही जैसे मैंने आपको पहले बताया। ये देखिए ये आपके पास एक उल्टा है, तीन बनाए हुए हैं एक के, फिर से तीन बनाए हुए हैं, एक उल्टा है। इसका फिर से वैसे ही केबल चेंज करना है। ये देखिए एक बार और करके देखते हैं। आगे से हम ये तीनों फंदे पकड़ लेंगे। ये फ्रेंड्स मेरी पलाई वाली वूल है, इसमें थोड़ी सी मेरे को प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपकी सिंपल वाली वूल होगी तो आप इजीली कर लेंगे। देखिए ऐसे इसको उतार देंगे और ये तीनों फंदे हम इधर को ले आएंगे और एक हम इधर को ले आएंगे और तीनों फंदों को हम इस सिलाई पे चढ़ाएंगे ऐसे और बैक लूप से बुन देंगे। तीन का एक कर दिया हमने यहाँ पे और एक फंदा आप जो इधर को लेके गए हो उसको आप बुन देंगे ऐसे। फिर से हम केबल चेंज करेंगे। ये एक उल्टा फंदा हम इधर से ऐसे ले आएंगे और तीन फंदे ये उतार देंगे इकट्ठे और तीन फंदों को फिर से हम इस सिलाई पे आगे से चढ़ा लेंगे। और ये देखिए ऐसे करते हुए आपका ये केबल चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे ये फंदा आपका सीधा बुना जाएगा सिंगल जो इधर को लाए आप, और ये तीन फंदे जो लेके गए हैं आगे से उनको आप तीनों का एक करते हुए पीछे की ओर बुन देंगे। इन तीनों फंदों को इसीलिए हम लूज़ रखेंगे ताकि ये आराम से बुने जाएं। ये देखिए ऐसे ऐसे बनेगा ये केबल और दो फंदे लास्ट में आपके रहेंगे, इनको आप उल्टे बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स ये तीसरी सिलाई हमारी ख़त्म होती है। इसमें ही तीसरी सिलाई में हमेशा आपका ये ऐसे केबल चेंज होगा। उल्टी साइड में ये इसकी चौथी सिलाई है। चौथी सिलाई फ्रेंड्स आपको बेसिक रो की तरह ही कंप्लीट करनी है। देखिए कैसे दो आपके सीधे आ जाएंगे, चार आपके उल्टे आ जाएंगे, क्योंकि अब चारों पे ये काम हो चुका है फंदों पे, तो ये आपके चार जो हैं उल्टे आ जाएंगे। दो, तीन और ये चार, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे और दो फंदे, ये देखिए ये दिख रहा है आराम से, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। देखिए ऐसे चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। बहुत इजी है, सिर्फ ये पलाई की वूल की वजह से थोड़ा सा टफ लग रहा है इसको केबल चेंज करने में, नहीं तो ये बहुत इजी पैटर्न है। देखिए ऐसे, और यहाँ पे दो फंदे लास्ट में सीधे आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स उल्टी साइड से ये ऐसा दिखेगा और सीधी साइड से हमारी चार सिलाइयाँ इसमें कंप्लीट हो चुकी हैं। एक हमने बेसिक रो डाली है। तो फ्रेंड्स ये चार सिलाइयाँ मैंने आपको जो बुन के बताई हैं सीधी साइड से स्टार्ट करके, तो आपको ये लगातार आगे चार चार सिलाइयाँ बुनते जाना है, तो आपका ऐसे ऐसे वाला पैटर्न आता जाएगा। तो ये मैंने बना रखा है, यहाँ से भी देख रहे हैं आप सेम, सेम टू सेम एक जैसा ही बन के आ गया हमारा। देखिए तो ऐसे ये बनता जाएगा। ये तीन फंदों की वजह से फ्रेंड्स ये वाले जो हैं ये मोटा मोटा आएगा तो ये बहुत सुंदर लगेगा। तो आपको चार सिलाइयाँ रिपीट करते जाना है, जो मैंने आपको यहाँ पे बुन के बताई हैं। ये चार सिलाइयाँ आपको आगे आगे डालते जाना है तो आपका ये पैटर्न चलता जाएगा और ऐसा ऐसा पैटर्न ये बन के आएगा। तो आप किसी भी वूल पे डालिए, ज़्यादा बारीक वूल नहीं होनी चाहिए, बाकी आप किसी वूल पे भी इसको बुन सकते हैं, बहुत सुंदर बन के आएगा। अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.